C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दो। पूर्ण संख्याएँ। पृष्ठ उनतीस। दो दशमलव एक। भूमिका। जैसा कि हम जानते हैं, जब हम गिनना प्रारंभ करते हैं, तब हम एक, दो, तीन, चार आदि का प्रयोग करते हैं। जब हम गिनती प्रारंभ करते हैं, ये हमारे सम्मुख प्राकृतिक रूप से आती हैं। इसीलिए गणितज्ञ इन गणन यानी गिनती गिनने वाली संख्याओं, काउंटिंग नंबर्स को प्राकृत संख्याएँ यानी नेचुरल नंबर्स कहते हैं। Poorvarti और Parvarti. दी हुई एक प्राकृत संख्या में अगर एक जोड़ दें तो आप अगली प्राकृत संख्या प्राप्त कर सकते हैं, अर्थात आप उसका Parvarti यानी सक्सेसर प्राप्त कर लेते हैं। सोलह का Parvarti सोलह जमा एक बराबर सत्रह है। उन्नीस का Parvarti उन्नीस जमा एक बराबर बीस है और इस प्रकार आगे भी चलता रहेगा। संख्या सोलह संख्या सत्रह से ठीक पहले आती है। हम कहते हैं कि सत्रह का Poorvarti यानी प्रीडिसेसर सत्रह घटा एक बराबर सोलह है। बीस का Poorvarti बीस घटा एक बराबर उन्नीस है, इत्यादि। प्रयास कीजिए। एक एक नौ एक नौ नौ सात, एक दो शून्य शून्य शून्य, चार नौ, एक शून्य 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 शून्य, दो चार चार शून्य सात शून्य एक एक शून्य शून्य एक नौ नौ और दो शून्य आठ शून्य नौ शून्य के Poorvarti और Parvarti लिखिए। दो, क्या कोई ऐसी प्राकृत संख्या है जिसका कोई Poorvarti नहीं है? तीन, क्या कोई ऐसी प्राकृत संख्या है जिसका कोई Parvarti नहीं है? क्या कोई अंतिम प्राकृत संख्या है? संख्या तीन का एक Poorvarti है और एक Parvarti है। दो के बारे में आप क्या सोचते हैं? इसका Parvarti तीन है और Poorvarti एक है। क्या एक के Parvarti और Poorvarti दोनों हैं?
पृष्ठ तीस। हम अपने स्कूल के बच्चों की संख्या को गिन सकते हैं। हम किसी शहर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को भी गिन सकते हैं। हम भारत में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को गिन सकते हैं। संपूर्ण विश्व के व्यक्तियों की संख्या को भी गिना जा सकता है। हो सकता है कि हम आकाश यानी आसमान में स्थित तारों या अपने सिर के बालों की संख्या को गिन न पाएँ, परंतु यदि हम इन्हें गिन पाएँ तो इनके लिए भी कोई संख्या अवश्य होगी। फिर हम ऐसी संख्या में एक जोड़कर उससे बड़ी संख्या प्राप्त कर लेते हैं। ऐसी स्थिति में हम दो व्यक्तियों के सिरों के कुल बालों की संख्या तक को लिख सकते हैं। अब ये शायद स्पष्ट है कि सबसे बड़ी कोई प्राकृत संख्या नहीं है। उपरोक्त प्रश्नों के अतिरिक्त हमारे सम्मुख अनेक अन्य प्रश्न आते हैं जब हम प्राकृत संख्याओं के साथ कार्य करते हैं। आप ऐसे कुछ प्रश्नों के बारे में सोच सकते हैं और अपने मित्रों के साथ उनकी चर्चा कर सकते हैं। आप इन प्रश्नों में से अनेक के उत्तरों को संभवतः ज्ञात नहीं कर पाएँगे। दो दशमलव दो, पूर्ण संख्याएँ। हम देख चुके हैं कि प्राकृत संख्या एक का कोई Poorvarti नहीं होता है। प्राकृत संख्याओं के संग्रह यानी कलेक्शन में हम शून्य को एक के Poorvarti के रूप में सम्मिलित करते हैं। प्राकृत संख्याएँ शून्य के साथ मिलकर पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स का संग्रह बनाती हैं। प्रयास कीजिए। एक, क्या सभी प्राकृत संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ भी हैं? दो, क्या सभी पूर्ण संख्याएँ प्राकृत संख्याएँ भी हैं? तीन, सबसे छोटी Poorna Sankhya कौन सी है? चार, सबसे बड़ी Poorna Sankhya कौन सी है? अपनी पिछली कक्षाओं में आप पूर्ण संख्याओं पर सभी मूलभूत संक्रियाएँ जैसे जोड़, व्यवकलन, गुणा और भाग यानी विभाजन करना सीख चुके हैं। आप ये भी जानते हैं कि इनका प्रश्नों को हल करने में किस प्रकार अनुप्रयोग किया जाता है। आइए इन संक्रियाओं को एक Sankhya Rekha पर करें, परंतु ऐसा करने से पहले आइए ज्ञात करें कि Sankhya Rekha क्या होती है। दो दशमलव तीन Sankhya Rekha. एक रेखा खींचिए, इस पर एक बिंदु अंकित कीजिए। इस बिंदु को शून्य नाम दीजिए। शून्य के दाईं ओर एक अन्य बिंदु अंकित कीजिए, इसे एक नाम दीजिए। पृष्ठ इकतीस।
शून्य और एक से नामांकित इन बिंदुओं के बीच की दूरी एक मात्रक दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस कहलाती है। इसी रेखा पर एक के दाईं ओर एक मात्रक दूरी पर एक बिंदु अंकित कीजिए और दो से नामांकित कीजिए। इसी विधि का प्रयोग करते हुए Sankhya Rekha पर एक एक मात्रक दूरी पर बिंदुओं को तीन, चार, पाँच इत्यादि से नामांकित करते रहिए। आप दाईं ओर किसी भी पूर्ण संख्या तक जा सकते हैं। यहाँ दी हुई रेखा पूर्ण संख्याओं के लिए Sankhya Rekha है। यहाँ एक Sankhya Rekha का चित्र दिया गया है जिस पर शून्य, एक, दो से लेकर सात तक की संख्याएँ दी गई हैं। बिंदु दो और चार के बीच की दूरी क्या है? निश्चित रूप से ये दूरी दो मात्रक है। क्या आप बिंदु दो और छह तथा दो और सात के बीच की दूरियों को बता सकते हैं? Sankhya Rekha पर आप देखेंगे कि संख्या सात संख्या चार के दाईं ओर स्थित है और संख्या सात संख्या चार से बड़ी है, अर्थात सात चार से बड़ा है। संख्या आठ संख्या छह के दाईं ओर स्थित है और आठ छह से बड़ा है। इन प्रेक्षणों के आधार पर हम कह सकते हैं कि दो पूर्ण संख्याओं में से वो संख्या बड़ी होती है जो Sankhya Rekha पर अन्य संख्या के दाईं ओर स्थित होती है। हम ये भी कह सकते हैं कि बाईं ओर की Poorna Sankhya छोटी होती है। उदाहरणार्थ चार नौ से छोटा है, चार नौ के बाईं ओर स्थित है। इसी प्रकार बारह पाँच से बड़ा है, बारह पाँच के दाईं ओर स्थित है। आप दस और बीस के बारे में क्या कह सकते हैं? तीस, बारह और अठारह की Sankhya Rekha पर स्थितियाँ देखिए। कौन सी संख्या सबसे बाईं ओर स्थित है? क्या आप एक शून्य शून्य पाँच और नौ सात पाँच छह में से बता सकते हैं कि कौन सी संख्या दूसरी संख्या के दाईं ओर स्थित है? Sankhya Rekha पर बारह के Parvarti और सात के Poorvarti को दर्शाइए। Sankhya Rekha पर योग। पूर्ण संख्याओं के योग को Sankhya Rekha पर दर्शाया जा सकता है। आइए तीन और चार के योग को देखें। यहाँ एक Sankhya Rekha दी गई है जिस पर शून्य से सात तक की संख्याएँ दी गई हैं। तीर के सिरे पर बिंदु तीन है। तीन से प्रारंभ कीजिए। चूँकि हमें इस संख्या में चार जोड़ना है, इसलिए हम दाईं ओर चार कदम, तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छह और छह से सात चलते हैं, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। चौथे कदम के अंतिम तीर के सिरे पर बिंदु सात है। इस प्रकार तीन और चार का योग सात है, अर्थात तीन जमा सात बराबर सात है।
प्रयास कीजिए। Sankhya Rekha का प्रयोग करके चार जमा पाँच, दो जमा छह, तीन जमा पाँच और एक जमा छह को ज्ञात कीजिए। पृष्ठ बत्तीस। व्यवकलन यानी घटाना। दो पूर्ण संख्याओं के व्यवकलन को भी Sankhya Rekha पर दर्शाया जा सकता है। आइए सात घटा पाँच ज्ञात करें। यहाँ Sankhya Rekha पर शून्य से सात तक की संख्याएँ दी गई हैं। तीर के सिरे पर बिंदु सात है। सात से प्रारंभ कीजिए। चूँकि पाँच को घटाया जाना है, इसलिए हम बाईं ओर एक मात्रक वाले पाँच कदम चलते हैं। हम बिंदु दो पर पहुँचते हैं। हमें सात घटा दो बराबर दो प्राप्त होता है। प्रयास कीजिए। Sankhya Rekha का प्रयोग करके आठ घटा तीन, छह घटा दो और नौ घटा छह ज्ञात कीजिए। गुणन यानी गुणा। अब हम Sankhya Rekha पर पूर्ण संख्याओं के गुणन को देखते हैं। यहाँ एक Sankhya Rekha दी गई है जिस पर शून्य से बारह तक की संख्याएँ हैं। आइए चार गुणा तीन ज्ञात करें। शून्य से प्रारंभ कीजिए और दाईं ओर एक बार में तीन मात्रकों के बराबर के कदम चलिए। ऐसे चार कदम चलिए। आप कहाँ पहुँचते हैं? आप बारह पर पहुँच जाएँगे। इसलिए हम कहते हैं कि चार गुणा तीन बराबर बारह है। प्रयास कीजिए। Sankhya Rekha का प्रयोग करके दो गुणा छह, तीन गुणा तीन और चार गुणा दो को ज्ञात कीजिए। प्रश्नावली दो दशमलव एक। एक। एक शून्य नौ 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 के बाद अगली तीन प्राकृत संख्याएँ लिखिए। दो, एक शून्य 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 एक से ठीक पहले आने वाली तीन पूर्ण संख्याएँ लिखिए। तीन, सबसे छोटी Poorna Sankhya कौन सी है? चार, बत्तीस और तिरपन के बीच में कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं? पाँच, निम्न के Parvarti लिखिए। ए दो चार चार शून्य सात शून्य एक, बी एक शून्य शून्य एक नौ नौ, सी एक शून्य नौ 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 नौ, डी दो तीन चार पाँच छः सात शून्य। छः, निम्न के Poorvarti लिखिए। ए नौ चार, बी एक शून्य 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 शून्य, सी दो शून्य आठ शून्य नौ शून्य, डी सात छः पाँच चार तीन दो एक।
सात, संख्याओं के निम्नलिखित युग्मों में से प्रत्येक के लिए Sankhya Rekha पर कौन सी Poorna Sankhya अन्य संख्या के बाईं ओर स्थित है? इनके बीच में उपयुक्त चिन्ह का प्रयोग करते हुए इन्हें लिखिए। चिन्ह से आपको यह बताना है कि कौन सी संख्या बड़ी है या छोटी है। पृष्ठ तैंतीस। ए पाँच तीन शून्य पाँच शून्य तीन, बी तीन सात शून्य तीन शून्य सात, सी नौ आठ सात छः पाँच पाँच छः सात आठ नौ, डी नौ आठ तीन शून्य चार एक पाँच एक शून्य शून्य दो तीन शून्य शून्य एक। आठ, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं और कौन से कथन असत्य हैं? ए शून्य सबसे छोटी प्राकृत संख्या है। बी चार शून्य शून्य संख्या तीन शून्य शून्य का Poorvarti है। सी शून्य सबसे छोटी Poorna Sankhya है। डी छह शून्य शून्य संख्या पाँच नौ नौ का Parvarti है। ई सभी प्राकृत संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ हैं। एफ सभी पूर्ण संख्याएँ प्राकृत संख्याएँ हैं। जी दो अंकों की Poorna Sankhya का Poorvarti एक अंक की संख्या कभी नहीं हो सकती है। एच एक सबसे छोटी Poorna Sankhya है। आई प्राकृत संख्या एक का कोई Poorvarti नहीं होता। जे Poorna Sankhya एक का कोई Poorvarti नहीं होता। के Poorna Sankhya तेरह संख्याओं ग्यारह और बारह के बीच में स्थित है। एल Poorna Sankhya शून्य का कोई Poorvarti नहीं होता। एम दो अंकों की संख्या का Parvarti सदैव दो अंकों की एक संख्या होती है। दो दशमलव चार पूर्ण संख्याओं के गुण। जब हम पूर्ण संख्याओं पर होने वाली विभिन्न संक्रियाओं को निकटता से देखते हैं तो उनमें अनेक गुण देखने को मिलते हैं। इन गुणों से हमें इन संख्याओं को अच्छी प्रकार से समझने में सहायता मिलती है। साथ ही ये गुण कई संक्रियाओं को बहुत सरल भी बना देते हैं। इन्हें कीजिए। आपकी कक्षा के प्रत्येक विद्यार्थी को कोई भी दो पूर्ण संख्याएँ लेकर उन्हें जोड़ने को कहा जाए। क्या परिणाम सदैव एक Poorna Sankhya आता है? आपके योग इस प्रकार के हो सकते हैं। सात जमा आठ बराबर पंद्रह, एक Poorna Sankhya. पाँच जमा पाँच बराबर दस, एक Poorna Sankhya. शून्य जमा पंद्रह बराबर पंद्रह, एक Poorna Sankhya.
डैश जमा डैश बराबर डैश डैश जमा डैश बराबर डैश। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पूर्ण संख्याओं के ऐसे ही पाँच और युग्म लेकर योग ज्ञात कीजिए। क्या योग सदैव एक Poorna Sankhya है? क्या आपको पूर्ण संख्याओं का कोई ऐसा युग्म प्राप्त हुआ जिनका योग एक Poorna Sankhya नहीं है? ऐसी कोई दो पूर्ण संख्याएँ प्राप्त करना संभव नहीं है जिनका योग एक Poorna Sankhya न हो। हम कहते हैं कि दो पूर्ण संख्याओं का योग एक Poorna Sankhya होती है। चूँकि पूर्ण संख्याओं को जोड़ने से Poorna Sankhya ही प्राप्त होती है, इसलिए पूर्ण संख्याओं का संग्रह योग के अंतर्गत संवृत यानी क्लोज्ड है। पृष्ठ चौंतीस। ये पूर्ण संख्याओं के योग का संवृत गुण यानी क्लोजर प्रॉपर्टी कहलाता है। क्या पूर्ण संख्याएँ गुणन यानी गुणा के अंतर्गत भी संवृत हैं? आप इसकी जाँच किस प्रकार करेंगे? आपके गुणन इस प्रकार हो सकते हैं। सात गुणा आठ बराबर छप्पन, एक Poorna Sankhya. पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस, एक Poorna Sankhya. शून्य गुणा पंद्रह बराबर शून्य, एक Poorna Sankhya. डैश गुणा डैश बराबर डैश डैश गुणा डैश बराबर डैश। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल भी एक Poorna Sankhya ही होती है। अतः हम कह सकते हैं कि पूर्ण संख्याओं का संग्रह अर्थात निकाय गुणन के अंतर्गत संवृत है। संवृत गुण। पूर्ण संख्याएँ योग के अंतर्गत तथा गुणन के अंतर्गत संवृत होती हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, पूर्ण संख्याएँ व्यवकलन यानी घटाने के अंतर्गत संवृत नहीं होती हैं। क्यों? आपके व्यवकलन इस प्रकार के हो सकते हैं। छह घटा दो बराबर चार, एक Poorna Sankhya. सात घटा आठ बराबर डैश, एक Poorna Sankhya नहीं। पाँच घटा चार बराबर एक, एक Poorna Sankhya. तीन घटा नौ बराबर डैश, एक Poorna Sankhya नहीं। अपनी ओर से कुछ और उदाहरण लीजिए और उपरोक्त कथन की पुष्टि कीजिए। दो, क्या पूर्ण संख्याएँ विभाजन यानी भाग के अंतर्गत संवृत हैं? नहीं।
निम्न सारणी को देखिए। आठ भाग चार बराबर दो, एक Poorna Sankhya. पाँच भाग सात बराबर पाँच बटा सात, एक Poorna Sankhya नहीं। बारह भाग तीन बराबर चार, एक Poorna Sankhya. छह भाग पाँच बराबर छह बटा पाँच, एक Poorna Sankhya नहीं। अपनी ओर से कुछ और उदाहरण लेकर उपरोक्त कथन की पुष्टि कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.